Lord Krishna Naman my all sweet dear student, मेरे प्यारे विद्यार्थियों, जब आप हमारे पास किसी भी तरह की अपनी रिकॉर्डिंग्स या अपनी वीडियोज़ जिसमें कि ऐसा प्रतीत होता है कि आपने चैप्टर याद कर लिया है तो बहुत ज़्यादा खुशी होती है। मैं सभी स्टूडेंट से निवेदन करूंगा, सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप चैप्टर को याद ज़रूर करिए। हम डेली का डेली रिवीजन कर रहे हैं तो रिवीजन का मतलब ही है कि उस दिन हमें अपने short, very short question answer याद करने हैं। लॉन्ग आंसर थोड़े बड़े हैं तो आप कोशिश करिए कि उनमें से आ, कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट याद कर लें। कुछ बच्चे तो इतने अच्छे हैं, उन्होंने लॉन्ग सारे याद कर लिए हैं, लेकिन जो बच्चे लॉन्ग याद नहीं कर पा रहे हैं कोई बात नहीं, आप उन्हें थोड़ा छोटा करके याद कर सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट। और साइंस में स्पेशली हमें समझना तो है ही, हमें ज़रूर समझना होगा, है ना। तो अभी हमने दो स्टेट का कंपैरिजन किया था, हमने दो जगह की रिपोर्ट यानी कि जम्मू कश्मीर और तिरुवनंतपुरम की जो रिपोर्ट थी उसको डिस्कस किया। अब एक बार देख लेते हैं। Jammu and Kashmir and Kerala, we have we can see the Kerala is very hot and wet in comparison to Jammu Kashmir, which has a moderately hot and wet climate for a part of year. तो जम्मू कश्मीर का तो कैसा रहता है, कोल्ड रीजन है, कोल्ड रहता है, और तिरुवनंतपुरम थोड़ा हॉट रीजन है, वहाँ पे ह्यूमिडिटी की मात्रा ज़्यादा रहती है। भाई समुद्र है ना पास में, इसलिए वहाँ ह्यूमिडिटी ज़्यादा रहती है। और आपने ही मुझे बताया था स्टूडेंट कि सर जब ह्यूमिडिटी ज़्यादा होगी तो वहाँ जंग बहुत जल्दी लगेगी। बिल्कुल सही कह रहे हो, वहाँ पे आयरन के जो ऑब्जेक्ट हैं उन पर बहुत जल्दी जंग लग जाती है। Similar data for the western region of India, for example Rajasthan. Rajasthan का भी अगर हम बात करें तो वहाँ भी ह्यूमिडिटी की मात्रा तो नहीं है, लेकिन वहाँ मतलब बहुत हॉट है, वहाँ का जो climate है बहुत ज़्यादा हॉट है। Will show that the temperature is high during most part of year, but during winter which last only for a few month the temperature is quite low. सर्दियों के टाइम पे जो रेत है ना वो ठंडा हो जाता है, और जब ठंडा होगा रेत तो वहाँ बहुत ज़्यादा सर्दी हो जाती है। This region receive very little rainfall, यहाँ बारिश 40 सेंटीमीटर से भी कम होती है स्टूडेंट, ध्यान रखना। This is the typical desert climate. ये डेजर्ट हमारे देश में कौन सा डेजर्ट है? थार डेजर्ट। कौन सा डेजर्ट है? थार डेजर्ट। इसीलिए तो आधा आपका राजस्थान और कुछ एरिया आपका गुजरात का कुछ होता ही नहीं बेटा यहाँ पे, ठीक है। The north eastern India receive rain for a major part of year, therefore we can say that climate of north east is wet. North east का जो climate है वो वेट क्यों है आप जानते हैं, अभी हमने आपको मैप के माध्यम से समझाया था, हमने स्टूडेंट आपको बताया था कि जो नॉर्थ ईस्ट में आपकी सेवन सिस्टर हैं, सेवन सिस्टर कौन कौन सी हैं?
मेरे प्यारे विद्यार्थियों, now we discuss about climate and adaptation. Climate has a profound effect on all living organism. Climate जो इफेक्ट डालता है वो सभी सजीवों पर डालता है। Animal are adapted to survive in the condition in which they live. जितने भी एनिमल हैं, ये जो एडेप्टेड हैं, मतलब ये सर्वाइव करते हैं सब कंडीशंस में विच they live, जहाँ ये रहते हैं। और सीधी सी बात है, वही वातावरण में वो ढल भी जाते हैं। Animal living very cold and hot climate must possess specially features to protect themselves against the extreme cold और हीट. Recall from chapter 9 you, चलो छोड़ो ये, your class six science, हाँ ठीक है, आपने पढ़ा था कि फीडर्स एंड हैबिट के बारे में आप पढ़ चुके हैं पहले से, ठीक है। You will learn about the effect of weather and climate on soil. Here we will study the effect of climate on animal only. प्यारे विद्यार्थियों, आप पहले से ही जानते हैं बहुत सारे जीव ऐसे हैं जो बहुत एक्सट्रीम कोल्ड जगह पे रहते हैं और बहुत सारे जीव ऐसे हैं जो एक्सट्रीम हॉट जगह पे रहते हैं, तो वो कहीं ना कहीं अपने वातावरण में ढल जाते हैं, है ना students. As example of adaptation of animal to climate condition, we discuss only animal living in polar region and tropical rainforest. तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट पे भी अलग तरह के जीव रहते हैं, वो भी अपने आप को वहाँ एडेप्ट कर लेते हैं, adaptation वहीं पे आ जाता है उनका। As the name suggested, the polar region are situated near the polar poles. Earth के जो पोल्स हैं वहाँ पे पोलर रीजन होता है, बहुत ज़्यादा सर्दी होती है। अगर वहाँ पे आपको जाना होता है तो कभी-कभी दांतों का मतलब ऑपरेशन भी कराना पड़ जाता है अगर लॉन्ग टाइम तक वहाँ रहना है। सिचुएशन ही ऐसी है। Some well known country that belong the polar region are Canada, Greenland, Iceland, Norway, Sweden, Finland, Alaska and USA and Siberian region of Russia. Example of some country where the tropical rainforest are found are India, Malaysia, Indonesia, Brazil, Republic of Congo, Kenya, Uganda and Nigeria. तो जो रेन फॉरेस्ट वाले रीजन हैं उनमें आपका India, Malaysia, Indonesia, Brazil, Republic of Congo, Kenya, Uganda and Nigeria ये आ जाते हैं। एक्टिविटी देख लेते हैं। Take an outline map of world. आपको वर्ल्ड की आउटलाइन मैप तैयार करनी है। Mark the polar region in blue, similarly mark the tropical region in red. और ट्रॉपिकल रीजन को आपको रेड से और जो पोलर रीजन है उन्हें ब्लू से आपको इंडिकेट करना है, ठीक है स्टूडेंट। तो सबसे पहले वर्ल्ड मैप में आपको पता होना चाहिए कि आपके पास कितने कॉन्टिनेंट हैं। एशिया, यूरोप, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अंटार्कटिका, ऑस्ट्रेलिया, ये सारे के सारे क्या हैं? कॉन्टिनेंट हैं आपके। इन कॉन्टिनेंट्स के बारे में आपको स्टूडेंट पता होना चाहिए। आपको ये पता होना चाहिए कौन से कॉन्टिनेंट में कितनी कंट्री हैं और किन कंट्रियों का कैपिटल क्या है, वहाँ का प्राइम मिनिस्टर कौन है, प्रेसिडेंट कौन है। ये फोर्थ और फिफ्थ के बच्चे याद कर लेते हैं। आप तो अभी सेवेंथ क्लास में हैं, आपके मन में तो ऑफिसर बनने का दृढ़ निश्चय है। तो यदि आपके मन में ऐसा है देन आप गूगल पे सर्च कर लिया करिए। मान लीजिए आपके पास सेवन कॉन्टिनेंट हैं, आप एक एक कॉन्टिनेंट को गूगल पे डालिए, वहाँ से डाटा निकाल के कॉपी पे लिखना स्टार्ट करिए। अच्छे बच्चे कर सकते हैं, ठीक है। The polar region, the polar region present an extreme climate. These region are covered with snow and it is very cold for most part of the year. For six months the sun does not set at the pole, while for the other six months the sun does not rise. छः महीने का दिन और छः महीने की रात, ये बिल्कुल सही है स्टूडेंट। पृथ्वी झुकी हुई है स्टूडेंट, पृथ्वी अपनी धुरी पर झुकी हुई है, है ना। ये जो झुकी हुई है इसी के लिए यहाँ पर सनलाइट नहीं पहुँचती छः महीने तक, और छः महीने तक पहुँचती रहती है। तो छः महीने के डेज और छः महीने की रातें यहाँ देखने को मिलती हैं। The temperature can be low as minus thirty seven degree centigrade. Animal live there have adapted to these severe condition. Let us see how they are adapted by the considering, uh, the example of polar bear and penguin. Polar bear और पेंगुइन के बारे में हम आपको पढ़ा चुके हैं। प्यारे विद्यार्थियों, ये भी कहीं ना कहीं अपने अंदर हैबिटेट को एडेप्ट कर लेते हैं, इनके अंदर चेंज देखने को मिलते हैं। आपके अंदर भी चेंज देखने को मिलेगा। यदि आप अच्छे बच्चों के साथ रहेंगे तो अच्छे ही बनेंगे, और यदि आप गलत संगति में रहेंगे तो गलत ही बनेंगे स्टूडेंट। और अगर वेदर की बात करें, अगर आप हिमालय पे रहने जाएँगे तो वहाँ का एक्सट्रीम कोल्ड सहने की आपको आदत पड़ जाएगी। अगर राजस्थान में रहने जाएँगे तो आपको एक्सट्रीम हॉट डेजर्ट में रहने का धीरे-धीरे अनुभव आ जाएगा। ठीक है स्टूडेंट।